Hello everyone and welcome to my channel Judgements in Criminal Law. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त Amit Kashyap. Friends, QR code अब हमारे ज़िंदगी का, बैंकिंग सिस्टम का और हमारे पेमेंट सिस्टम का एक महत्वपूर्ण हिस्सा हो चुका है। लगभग हर दिन हम अपने मोबाइल फ़ोन से कहीं ना कहीं QR Code को Scan करके अपने पेमेंट को देते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस QR Code के संबंध में एक बहुत बड़ा स्कैम सामने आया है जिसे आपको जानने की आवश्यकता है। होता यह है कि आपको अपने नंबर पर एक मैसेज मिलता है या फिर ईमेल पर एक मैसेज मिलता है या वेरियस सोशल प्लेटफॉर्म्स पे एक मैसेज मिलता है, जिसके जरिए आपको यह सूचित किया जाता है कि आपने कोई लॉटरी जीती है, कोई इनाम जीता है या किसी तरह का कोई कंपटीशन जीता है और उस लॉटरी या कंपटीशन के इनाम का भुगतान आपको करना है। इसके लिए आपसे किसी भी तरह के प्रोसेसिंग फीस की भी मांग नहीं की जाती है, बल्कि यह कहा जाता है कि क्विक पेमेंट के लिए आपको एक QR Code भेजा जा रहा है, आप उस QR Code को Scan करें और Scan करते ही पेमेंट जो है वह आपके बैंक अकाउंट में चला जाएगा। QR Code आता है और आप जैसे ही उस QR Code को Scan करते हैं पेमेंट अपने अकाउंट में लेने के लिए, इसके बाद आपके बैंक अकाउंट से ही आपके सारे पैसे स्कैमर्स जो हैं वह उड़ा लेते हैं। सिर्फ इनाम के लालच में ही नहीं, यह भी हो सकता है कि आपने किसी मॉल में, किसी बड़े दुकान में आपने शॉपिंग की हो, अगले दिन आपको वहां से एक कॉल आए जो कि स्कैमर्स द्वारा किया जाता है और आपको कहा जाता है कि आपने कल जो सामान लिया है उसका आपने ज़्यादा भुगतान कर दिया है और वह मॉल या फिर वह शॉप चाहता है कि आपको तुरंत से तुरंत जो भी एक्स्ट्रा पैसा आपने पे किया है उसको रिफंड कर दिया जाए। इसको क्विकली रिफंड करने के लिए वह आपको एक QR Code भेजते हैं और आपसे कहते हैं कि इसको Scan कीजिए और पेमेंट जो है आपके बैंक अकाउंट में चला जाएगा। और फिर होता वही है, जैसे ही आप Scan करते हो आपके बैंक अकाउंट से स्कैमर्स पैसे उड़ा लेते हैं। मैटर सिर्फ इनाम जीतने या किसी शॉप से मार्केटिंग करने के संबंध में ही नहीं है, किसी भी तरह के पेमेंट का रिफंड अगर आपको होना है या पेमेंट आपको मिलना है और अगर इसके लिए कोई भी आपको QR Code भेज रहा है कि आप उसे Scan करके पैसा अपने बैंक अकाउंट में ले लीजिए, तो फिर आपको सावधान हो जाने की आवश्यकता है, क्योंकि आरबीआई और तमाम बैंकों ने इस संबंध में दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। बैंकों का स्पष्ट रूप से कहना है कि QR Code किसी को भी पेमेंट करने के लिए होता है, न कि पेमेंट रिसीव करने के लिए। अभी तक ऐसी कोई भी टेक्नोलॉजी नहीं आई है जहां पर QR Code Scan करके आप पैसे अपने अकाउंट में ले सकते हैं। आप QR Code को Scan करके सिर्फ पैसा किसी को पे कर सकते हैं।
इसलिए अगर किसी भी तरह का आपको रिफंड आना है या किसी भी तरह का आपको पैसा आना है, पेमेंट आना है, और अगर सामने वाला व्यक्ति यह कह रहा है कि मैं आपको QR Code भेज रहा हूं, आप उसको Scan करके पैसा अपने बैंक अकाउंट में ले लें, क्योंकि अगर पेमेंट लेने के चक्कर में आपने QR Code को Scan किया तो स्कैमर्स के द्वारा आपके बैंक अकाउंट से पैसे उड़ाए जा सकते हैं। So in short, QR code को सिर्फ पेमेंट करने के लिए इस्तेमाल करें, न कि पेमेंट रिसीव करने के लिए। आशा करता हूं मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको मेरा यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि तमाम लोगों को इस स्कैम के संबंध में जानकारी मिल सके और वह अपना बचाव कर सकें। Thanks for watching.